तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताना हूँ samsung के अंदर एक ऐप होती है, बोल सकते हैं एक सेटिंग होती है जिसका नाम है digital wellbeing. उसके अंदर एक नया अपडेट आया है। नए अपडेट के साथ कुछ नए चेंजेस किए गए हैं, आगे आपको उसके बारे में बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को जरूर Subscribe कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा देना ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि बताया, मैं आपको बता रहा हूँ digital wellbeing के नए अपडेट के बारे में। तो digital wellbeing आपको मिलता क्या है, यहाँ जाएंगे अपने मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद आप यहाँ नीचे की तरफ आएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर आप देखेंगे digital wellbeing and parents control, यही आपको यहाँ पर मिलता है। अब इसके अंदर एक नया अपडेट आया तो उसके लिए आपको यहाँ जाना चाहिए डॉट्स पे, यहाँ सेटिंग्स पे जाएंगे, यहाँ अबाउट digital wellbeing में जाएंगे तो आपको बता देगा एक नया अपडेट अवेलेबल है। आपको यहाँ पर क्लिक करके अपडेट पे चले जाना है तो आपको ले जाएगा गैलेक्सी स्टोर पे और आपको बता देगा एक नया अपडेट यहाँ पर अवेलेबल है। तो यहाँ पर आप देखेंगे इस अपडेट को कब रोल आउट किया गया है। नीचे की तरफ आएंगे तो 12 जनवरी को उसको रोल आउट किया गया है, जिसका वर्जन नंबर है 4.1.00.23, जिसका अपडेट साइज है 13.79 MB का। यहाँ पर आप देखेंगे इसमें नया क्या चेंजेस किया गया है। रिनेबल फॉर मेन स्क्रीन, जो मेन स्क्रीन है उसको रिनेबल किया गया है। Remove focus mode and bed time mode from TOS, integrated into modes and routine menu. यहाँ पर आपको मैं बता दूं क्या क्या चेंजेस किए गए। लाइक यहाँ पर आ गया मैं पहले वापस digital wellbeing पे। यहाँ पर आप देखेंगे जो इसका मेन स्क्रीन है उसको रिनेबल कर दिया है, कुछ नए चेंजेस इसमें किए गए। साथ अपडेट होने के बाद फिर चेक करते हैं इसमें क्या नए चेंजेस किए गए। तो यहाँ पर आप देखेंगे क्या किया गया है, रिनेबल किया गया है मेन स्क्रीन को। वापस मैं आपको ले जाता हूँ यहाँ पर सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद आप यहाँ जाएंगे तो आप देखेंगे इसकी स्क्रीन को कुछ रिन्यूअल किया गया है, कुछ नए चेंजेस यहाँ पर किए गए। तो ये पूरा रिन्यूअल किया गया है, ये आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ये रिन्यूअल किया गया है। और साथ में जो सेकंड जो ऑप्शन दिया गया था, रिमूव किया गया है फोकस मोड और बेड टाइम मोड को टीओएस में। जो टीओएस मतलब कि जो samsung का खुद का OS है उसके अंदर किया गया है, एंड्रॉइड में नहीं किया गया। एंड्रॉइड में आपको अभी भी मिल रहे हैं और साथ में मोड्स एंड रूटीन पे इसको एड ऑन किया गया है। तो इस अपडेट में मेनली कोई नया फीचर तो है नहीं है, बस स्क्रीन, स्क्रीन को कुछ रिनोवेट किया गया है और साथ में कुछ नए अपडेट्स किए गए, मतलब कुछ नए बक्सेस या बीच में कुछ स्टेबिलिटी को इंप्रूव किया गया। मैं हर बार कहता हूं कि कोई भी नई ऐप हो तो उसको ज़रूर अपडेट करना चाहिए ताकि उसकी स्टेबिलिटी बनी रहे, उसकी लेटेस्ट सिक्योरिटी से उसका पैच बना रहे, तो आपको उसको अपडेट करना चाहिए। अब एक्चुअल में digital wellbeing काम क्या करता है? digital wellbeing काम ये करता है, ये आपको बताता है कि आपने कौन कौन सी ऐप कितने टाइम यूज़ करी है और कितना ज़्यादा आपने अपने मोबाइल पर टाइम दिया। लाइक आप देखेंगे मैंने 57 मिनट्स मैंने ऐप को यूज़ करा है, जिसमें मैंने व्हाट्सअप, samsung इंटरनेट, यूट्यूब, ये ये सब चीज़ें आपको बता रहा है, जो कि मैंने ओवरऑल लेस, मतलब कि एक घंटा छप्पन मिनट ओवरऑल लेस मैंने वर्क किया है। यहाँ पर आप देखेंगे कैटेगरीज वाइज भी देखेंगे तो आपने सोशल, ये नया अपडेट है, पहले कैटेगरीज का ऑप्शन नहीं आता था, अब ये ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल रहा है, ये अपडेट से पहले नहीं था।
यहाँ पर आपको बता रहा है कि आपने सोशल में कितना टाइम वेस्ट किया है, तो ये आपको ओवरऑल बताता है कि आपने अपने मोबाइल में क्या क्या किया। कैटेगरी में जाएंगे तो आपने सोशल एक्टिव में 40 मिनट्स, मतलब सोशल में फेसबुक, व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम जो भी होगा सब इसी में आ जाएगा। वीडियोस आपने 7 मिनट देखी और अदर में जाएंगे तो अदर एक्टिविटी आपने क्या किया उसमें क्लिक करके देखेंगे तो सारा आपको बता देगा डेली में। और ऐसे ही वीकली में जाएंगे तो वीकली में बता देगा आपने कितना टाइम क्या यूज़ करा है। यहाँ पर आप चाहें तो यहाँ इसके थ्रू भी यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ओवरऑल आप यहाँ से पूरा इसका मेंटेन कर सकते हैं कि आपने कौन-कौन अपने मोबाइल को कितना ज़्यादा यूज़ करा। आप पर डे के हिसाब से भी यहाँ पर क्लिक करके उसको देख पाएंगे कि आपने कितना यहाँ पर यूज़ करा है। उसकी तरफ नीचे की तरफ आएंगे, सेट गोल कर सकते हैं आप। यहाँ पर गोल पे क्लिक करेंगे कि भाई मैं यहाँ पर अपने मोबाइल को सिर्फ 3 घंटे ही यूज़ करूँगा, तो आप बता देंगे जैसे मैंने 3 घंटे का टाइम डाला, यहाँ बता देगा कि अभी भी आपके पास 2 घंटे 37 मिनट हैं, आप इसका यूज़ कर सकते हो और अभी तक आपने सिर्फ 57 अपने मोबाइल को यूज़ करा है। तो यहाँ पर आपको स्क्रीन टाइम पे क्लिक करेंगे तो ये आपको एक एक चीज़ बताने वाला है। यूज रिमेनिंग ओवरऑल आपको सब यहाँ मिल जाएगा और आप इसको पर्टिकुलर डेज वाइज भी चेक कर पाएंगे। जब आपने इसको लगा के रखा है तो आप पर्टिकुलर भी इसको डेज वाइज भी चेक कर पाएंगे। ऐसे ही नीचे ऐप टाइम आ गया कि आपने इंस्टाग्राम 36 मिनट दिया, सोशल्स में 1 मिनट्स दिया। ड्राइविंग मोड पे जाएंगे तो ड्राइविंग मोड्स पे आप यहाँ देख सकते हैं। यहाँ पेरेंट्स कंट्रोल पे क्या है, पेरेंट्स कंट्रोल पे क्या होगा, आपको एक यहाँ पर एक डिवाइस लिंक करनी होगी और आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं कि वो क्या-क्या ऐप अपने उसमें देख सके। लाइक आपको यहाँ पर पेरेंट्स हैं तो पेरेंट्स पे क्लिक करना है, चाइल्ड है तो चाइल्ड पे क्लिक करना है और गेट फैमिली लिंक पे क्लिक कर देना है और आपको उस एंड्रॉइड डिवाइस में उसको एनेबल करना रहेगा। तो आप यहाँ से उसको मैनेज कर सकते हैं कि वो अपने मोबाइल में क्या-क्या एक्टिविटी कर सकता है। ओवरऑल बहुत अच्छी ऐप है, आप इसका यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली आपको मजा आने वाला है। यहाँ 3 डॉट्स पे जाएंगे, सेटिंग पे जाएंगे तो digital wellbeing की आपको सेटिंग मिल जाएगी। आप चाहें तो उसको होम स्क्रीन पे भी लगा सकते हैं आइकन। यहाँ पर कस्टमर कस्टमाइजेशन सर्विस है, आप चाहें ऑन करो या मत करो, उससे कोई मतलब नहीं है ज़्यादा। उसके बाद यहाँ ओवरऑल चाहे तो वीकली रिपोर्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो ओवरऑल मुझे ये अपडेट तो बहुत सही लगा, मतलब कुछ नए चेंजेस नहीं है बट स्टेबिलिटी को यहाँ पर इंप्रूव किया गया है। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you. तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक जरूर करें और अगर आपको लगता है उसमें मेरी कुछ कमी है तो डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम या फेसबुक पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज यार चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और यहाँ तक आपने मेरी वीडियो की, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।